कि देख सकते हैं दोस्तों लगाने कि इसे जो है काटिंग करेंगे और इसे भी जो है हेलो दोस्तों कई से सब लोग उम्मिद करता है अच्छा होंगे मैं हूँ अब्दुलमाले जो है बनाने जा रहा हैं ब्रेड अमलेट स्लाइस ब्रेड का अमलेट हमना एक आंडा तोल लिए है अभी आंडा तोड़ेंगे तीन और एक चार चार आंडा हमने तोल लिए है और इसमें दे रहा हैं दोस्तों दखें ओनियन चॉपिंग दो ओनियन का चॉपिंग हमने दिया है और ग्रेंचिली चॉपिंग नमक दोस्तों स्वाद अनुसर न देए नमक देदिया हमने अच्छी तरीक कसे मिक्स करना है he ये जो है अभी अच्छी तरीका से मिक्स फो चुगा है मिक्स हो चुगा है अभी इसे रहना देते हैं तो अभी एक टीशू हमने लिया है उससे जो है अच्छी तरीका से ज़ुड़ी को अच्छी तरीका से साफ कर लिया है ग्यस ओन करेंगे बिस्मिल्लाहिर रह्माने रहीम तो इसे बैठाएंगे ब्रेट कु अच्छी तरीका से प्राइ करना है आप बटर भी ले सकते हैं या देसी घी ले सकते हैं देसी घी हमने लिए ब्रेट कु रोस्ट करना है दोस्तों आच्छी तरीका से रोस्ट करना है ब्रेट कु तरीका से जो है घुमाल है ब्रेड आमलेट जो है दोस्तो ब्रेक पर्स्ट पर एविनिंग का टाइम में टिफिन पर किसी भी टाइम पर आप खा सकते हैं दोस्तो ब्रेड आमलेट यह अंगे ब्रेक दोस्तो इसी तरिका से ब्रेड को रोष्ट कर लेना है कि देखें दोस्तो कितना मास्त रोष्ट हो रहा है अगर स्लाइस ब्रेड पर कर रहे हैं तो रोष्ट करें रोष्ट करके बनाएंगे तो ब्रेट आमिलेट जो है बहतर ही होएगा दोस्तो तो आप ही रोष्ट हो चुका है इसे उठा लेते हैं दोस्तो उमने उठा लिया है देखें दोस्तो घी अबाद में इसी तरीके से चैंज करना जरूरी है देखें दोस्तो अच्छी तरीका से आम अदा रोष्ट हो चुका है इसी तरीका से बाकी भी रोष्ट कर लेंगे ब्रेड आमिलेट भुनाने के लिए ओईल दियांगे ओईल कुछ चारो और फैला लाएना है इसी तरीका से इसमें डालना है ओमलेट अगर आपका बड़ा प्टाई पेना है तो ज्यादा अंड़ा डाले हम इसका आदा डालेंगे दूस्तों इसे थोड़ा सा हिला लें ताकि चिपके ना अभी जो है हमने इसी तरीकर से ब्रेट चिपकाना है इसके देहें इजी एंड क्विक प्रोसेस है आप लोग देखें दोस्तों एतना जट पड़ जो है हमने ब्रेट अमलेट बना के दिखाएंगे आप लोगों को अच्छी तरीका से जो हमने उल्टा दिया है इसको उपर लगाने से पहले दोस्तों ये वाला जो हिसा है ये वाला इस तरफ से इसको उपर डाले ताकि लियार आपका जबर्दस बने देखें दोस्तों अब हमने इसको उपर दबा दिया है ऐसी तरीकसे ज़ेऊ और मीस बढ़ाएं कि दाएं कि देए थे हमारा पकंच चुका है अब इससे काटिंग कर लेते हैं इसी तरीका से काटिंग कर लेते हैं अभी जह इसे काटिंग करेंगे तो हमने लेना है दो कि इसे काटिंग करके देखाते हैं दोस्तों कि कि अराम से काटिंग करना है इसी तरीके से हमने बना लिया यह वाला भी बहुत ही जबर्दस एडामलेट हमारा बन के त्यार हो चुका है सार्प करने के लिए यह अन्यार में अल्ड़न है